प्राइवेट एम्मुलेंसों के द्वारा मनमानी करने के आरूप सामने आते हैं ऐसा ही मामला आज सुबह देखने को मिला जाहां दमोई के प्राइवेट एम्मुलेंस कर जबलपुल ले जाया गया जहां हतनी के पहले आक्सिजन खत्म होने से यवक की दर्दनाक मौत हो गई यवक के प्राइवेट एम्मुलेंस संचालक पर गंबी आरूप लगाए हैं कि एम्मुलेंस संचालक के द्वारा मनमानी से पैसर लिया जाता है और सुविधा ओपलब दे नहीं कराई जाती है वहीं गंब को बताने की लगा तार दमो जिला एम्मुलेंस से ज़एड़ा प्राइवेट एम्मुलेंस रहती है जो जगह जगह खड़ीजाए रहती है जिससे आई दन छोटे-मोटे सराखास से भी सामने आते जाते हैं अब देखना या है कि इस गटना के बाद प्रशासन नीन से जाकता है या नहीं वो अस्पिताल प्रवंदन या एमुलेंस अंचालों पर किसी प्रकार की कायवाई की जाती है या नहीं भले ही सिवराज सरकाय के द्वारा करोण रूपे की एमुलेंस चलाई जा रही है लेकिन आम जन्मानास तक इनकी सुविधा उपलब्द नहीं हो पाती और उन्हें प्राइबेट एमुलेंसों के माध्यम से जिफर होना पड़ता है जिसके आए दिन खाम्याजे भी आम जन्दा को भुगतने पड़ती है कि कहां से आयों तिन्श आडाले से वाए हम जमोपित भरती कर रहा है जबल पुल ले जा रहा है ते हथनी में प्राइबिट कर लिए तो उमेकाद हो अक्सिजन रही है ती हती में लोग पोँचे ते लिए घली में खतम हो लड़का इसाहत रुप रुप गई है लोग दूसी पुलाई हम जम दीजल कर्वाभी दया हो यह यह प्जार करें कि अंतल जवागें व्याधिर है कि अधिल पर शार इती है तुर्ण हो इस लिए पांच हम लोग तर बाहर आए था खुंक यह लगजी एक लिए अधिनीडिक भार भर भर फिरा सटांउ एक शोबाश गाड़ हुलेगा जो प्राइवेट अम्मोलेस आए इसे गाड़ी हाटी ले लाई दे ख़ड़ी जो ले लाई दी चुबाश तो खड़ो किया लेका चाल रहा है ले जा रहा है उचलो जा रहा है दो दूसरो लगा सुम्स्राइब खाली है तो कि लो कुछ नही लगाया तो तो कुई बाहन नहीं है तो इसे क्या नाम है आपका बैजयलाल